हलो फ्रेंड्स वल्कम बेक टू मैं चैनल फ्रेंड्स आज मैं आपको डबल बेल स्लिव मेंडी टॉप बनाना बताऊंगी यह मैंने बचा हुआ फेब्रिक लिया है इसे मैंने फोर फोल्ड किया हुआ है यहां से इसकी लंबाई मैंने 22 इंच रखी है और इसका शॉल्डर मे 6 इंच रखूंगी आमच यहां से हमें सिधी लाइन ड्रो कर देनी है यहां से हम चस्ट का मेजर्मेंट लेंगे चस्ट हमारी बेबी की जो भी हो उसे डिवैट बाई फोर करके तमें 1 इंच depth कर Dana है यहां पर मैंने 8.5-8 इंच का गेब देते हुए हम राउंड शेप ड्रो कर देंगे गले की चोड़ाई में तीन इंच रखूंगी और गले की लंबाई में चार इंच रखूंगी और यहां से हमें राउंड शेप ड्रो कर देना है नीचे से हमारा थोड़ा लूज ही होगा इसलिए हम हिप का मेजर्मेंट लेंगे यहां पर मैंने साड़े नौ इंच पर निशान लगाया है और नीचे से नीचे तक हम तिरचे लाइंड ड्रो कर देंगे अभी इससे हम कट कर देंगे यह मेरे दो पीसे फ्रांट और बेक के अभी हम स्लिव की कटिंग करेंगे फैब्रिक को मैंने फॉर फोल किया हुआ है स्लिव की लंबाई में आठ इंच रखूंगी और उपर से स्लिव की चोड़ाई में साथ इंच रखूंगी और यहां से हमें तीन इंच पर एक निशान लगा देना है और लाइन ड्रो कर देनी है यहां से भी हम तीन इंच पर निशान लगाएंगे और सिधी लाइन ड्रो कर देंगे नीचे से स्लीव की चोड़ाई मैं 6 इंच रखूंगी और हम लाइन ड्रो कर देंगे साइट से भी हम इसकी लाइन ड्रो कर देंगे अभी हम इसमें स्लीव का राउंड शेप देंगे स्लीव के लिए जो हम सेप देते हैं उस तरह का शेप देंगे और इसे हम cut कर देंगे ये मेरी दो sleeve है सबसे पहले हमें इसका neck तयार करना है ये मैंने तिर्ची पट्टी cut की हुई है इसे हम हमारे neck पर सीधी side रखेंगे और round में slay लगा देंगे और इसे two fold करते हुए अंदर की side मोड देंगे दोनों neck को हमें इसी तरह से तिर्ची पट्टी attach करके ready कर देना है और two fold करते हुए अंदर की side मोड देना है ये मैंने इसका neck तयार कर लिया है तिर्ची पट्टी को अंदर की side मोड दिया है अभी right part के उपर wrong part को रखते हुए हमें इसके shoulder joint कर देने होंगे right part के उपर दूसरा part हमें उल्टा रखना है और इसके shoulder joint कर देने है ये मैंने इसके shoulder joint कर दे है अभी इस पर हम sleeve attach करेंगे sleeve को हमें सीधी side पर उल्टा रखना है और इसमें attach कर देना है दोनों sleeve को हमें इसी तरह से उल्टा रखकर इसमें attach कर देना है यह मैंने इसमें दोनों स्लिव अटेच कर दी है अबी हम इसे उलटा रखेंगे और सैट से इसकी फिटिंग कर देंगे वन इंज का गेब देते हुए इसे अच्छे से मिलाते हुए फेबरिक को हम वन इंज का गेब देते हुए नीचे तक इसमें सिलाई लगा देंगे दोनों सैट से हम इसी तरह से वान इंज का गेब देते हुए इसमें सिलाई लगा देंगे नीचे तक यह मैंने इसमें सिलाई लगा दी है दोनों सैट से अभी इसे हम सीधा कर देंगे अभी हम इसकी बेल कट करेंगे सबसे पहले में स्लीव का मेजरमेंट लेना होगा पूरे राउंड का ये मेरा 10 इंच आ रहा है ये मैंने फेब्रिक को फोरफल्ड किया हुआ है और यहां से जो मेरा 10 इंच का मेजरमेंट आ रहा था उसका चोथा भाग धाई इंच आता है तो मैं half inch extra रखूंगी और 3 inch पर हमें निशान लगा देना है दोनों side से और हम round shape ड्रो कर देंगे इसके लंबाई में 5 inch रखूंगी 5 inch पर हमें निशान लगाते जाना है पूरे round में और हम round shape ड्रो कर देंगे अभी इसे भी हम cut कर देंगे यह मेरी दोस्त बेल है भी दूसरे फेबरिक को हमें फिर से 4 फोल करना है और जो हमने पहले वाला पाट कट किया था उसे भी इस तरह से रखते हुए हमें round shape ड्रो कर देना है उपर की side से यह हमारा तीन इंच आना चाहिए दोनों side से और हम round shape ड्रो कर देंगे इसकी लंबाई में 3.5 इंच रखूंगी साड़े तीन इंच साड़े तीन इंच पर हमें निशान लगाते जाना है पूरे round में और यहां पर भी round shape ड्रो कर देंगे अभी इससे हम कट कर देंगे यह मेरी दूसरी वाली बेल स्लीव है यह इस तरह से हमारा पाट आएगा एक दूसरे के ऊपर सबसे पहले हमें चारो रफल में हमें साड़ से सिलाई लगा देनी है चारो में हमें साड़ से सिलाई लगा देनी है उल्टी साड़ से हम इसमें सिलाई लगा देंगे यह मैंने इसमें सिलाई लगा दी है अभी इसे हम सिधा कर देंगे और बड़े रफल के उपर हम छोटा रफल अटेच करेंगे इस तरह से रखते हुए हमें इसके राउंड में इसे अटेच कर देना है जो हमारा बड़ा वाला रफल है उसके उपर हमें छोटा वाला रफल रखना है और पूरे राउंड में हमें सिलाह लगा देनी है दोनों को हम इसी तरह से एक दूसरे से अटेच करेंगे सीधी साइड से ही हमें इसे अटेच करना है यह मैंने इसे अटेच कर दिया है एक दूसरे के साथ अभी इसे हम उल्टा कर देंगे और जो हमारे स्लीव है उसे हमें सिधा रखना है और इसके अंदर हमें रफल को उल्टा रखते हुए नीचे की साइट से अंदर डालते हुए हमें इसके पूरे राउंड में सिलाई लगा देनी है साइट की सिलाई को अच्छे से मिलाते हुए दोनों की हम इसे पूरे राउंड में अटेच कर देंगे सिलाई लगा कर दोनों स्लीव में हमें इसी तरह से इसमें रफल अटेच कर देना है स्लीव हमने सिधी साइट रखी है और रफल को हम उल्टा साइट इस तरह से रखते हुए अंदर की साइट डालते हुए हम इसमें साइट की सिलाई को मिलाते हुए पूरे राउंड में हम इसे अटेच कर देंगे यह मैंने दोनों रफल को अटेच कर दिया है दोनों स्लिव में इसकी border को हम 2 fold करते हुए सिलाय लगा देंगे या फिर हम इसे stitch करवा लेंगे और नीचे की border को भी हम 2 fold करते हुए पूरे में सिलाय लगा देंगे इस तरह से मेरा double bell sleeve तो मेरी टॉप बनकर रड़ी हो चुका है फ्रेंड अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर लीजिए साथ में बेल आइकन को भी प्रेंस कीजिए ताकि आपको मेरा आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके मेरा यह वीडियो देखने के लिए थेंक्यू सो मच गाइस अभी हम मिलते हमारे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाए